समय के पास उतना समय नहीं कि वो आपको द्वारा समय दे सके Hello everyone, कैसे हो आप सभी लोग? मैं CA कंचिन गुपता आपका इस प्लाटपॉर्म पे बेहस स्वागत करती हूँ आज की क्लास में हम करने जारे एक बहुती important सा शांदार सा topic जिसका नाम है demand and elasticity of demand इस particular chapter के अंदर हमारे पास एक topic आता है कि what is the meaning of demand आखिरकार demand कहते किसे हैं ये हमें सीखना है अच्छा अब मेरी बात ध्यान से सुनो जब भी हम किसी chapter को पढ़ने जाते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम उस chapter को अपनी real life में ढूंडते हैं क्या वो chapter हमारी real life में कहीं है? अगर मिल गया ना तो समझो सोने पे सुहागा क्यूंकि जब आप उसको अपनी निजी जिन्दगी का हिस्सा समझ लेते हो अपना समझ लेते हो तो आपको उससे चार गुना जादा मोहबत हो जाती है बोलो सही बोली या गलत एकदम सही बात जिसको आप अपना समझ लो वो आपका है उससे आपको हजार गुना जादा मोहबत होगी और जिसको आपने पराया समझ लिया ना उससे आप मोहबत नहीं कर पाते हो तो जब आपको फील होगा इस इस दा चाप्टर जो की आपके अंदर अल्रेडी है आपके बलड का हिस्सा है तो आपको इस चाप्टर से हजार गुना जादा प्यार हो जाएगा और भी जादा प्यार से आप इस चाप्टर को पढ़ना शुरू कर दोगे और सभी बच्चा जोड से बोलेगा जय माता दी चलिए जी स्टार्ट करते हैं अपना डिमांड चाप्टर इस चाप्टर को समझने के लिए पहले हमें ये समझना होगा क्या डिमांड चाप्टर भी हमारी रियल लाइफ का हिस्सा है इसे समझाने से पहले मेरा आप सब से कोशण है हो मैम, question आप पूछ रहे हो, online में पूछ रहे हो, मैम आप कुछ भी पूछ लो, हम answer ही नहीं दे पाएंगे, आपको answer देना पड़ेगा, चलिए, मेरा question ये है, आप मुझे बताओ, आपकी life में ऐसा कौन है, जो जिन्दगी भर आपका साथ निभाने को त्यार है, अब कुछ माम, जिन्दगी भर तो साथ सिर्फ हम सफर निभाता है, मतलब की माम, spouse निभाती है, या निभाता है, तो आप मुझे बात बताओ, जिन्दगी भरने निभाते, वो भी आपको 30 या 35 साल की या 25 साल की उमर के बाद मिलते हैं, फिर एक बच्चा बोला माम, girlfriend, girlfriend की आपको पै अकेला छोड़ देते हैं, एक सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ है, दुनिया में जो आपके बर्त के साथ आपको मिलती है, और जब आप इस दुनिया से चले जाते हो, तभी उससे आपका पीछा छूटता है, वो ही सच्चे मन से पूरी सिद्दत के साथ आपका साथ निभा माना है, so demand is only the chapter, demand is only the word जो आपकी life में आपके साथ है, आप वो नादान परिंदे हो जिसको पता भी नहीं कि ये chapter आपके अंदर अल्रेडी घुसा हुआ है, मुझे बस इस chapter को उभार के बाहर लाना है, और आपको दिखाना है कि देखो ये chapter आपको अल्रेडी आता था, क्य जब बर्थ हुआ होगा, तो इसको diaper की demand लगी, doctor की demand लगी, हर 4 दिन में बेमार हो रहा है, medicine की demand लगी, फिर ये बच्चा बढ़ा हुआ तो इसको football की demand आई, फिर ये बच्चा और बढ़ा हुआ इसको पढ़ने लिखने के लिए back की जरूरत पड़ी, और बढ़ा हुआ तो किताबों की जरूरत पड़ी, और बढ़ा हुआ तो इसको fancy back की जरूरत पड़ी, office back की जरूरत पड़ी, फिर इतना बढ़ा हुआ कि ये चल नहीं पा रहा, अब इसको डंडे की, stick की जरूरत पड़ी, अच्छा आपको एक और बात बताऊ, जब ये इनसान इस दुनिया को अलविदा कह देगा न, तब भी इस इनसान को मरते वक्त भी demand करनी पड़ेगी, मन तब कौनसी demand, अंतिम संसकार के लिए पंडित की demand, कफन की demand, लकडियों की demand, demand कभी खतम नहीं होती है, जब ये पूरी तरह से खतम हो जाएंगे, जब वो होता है, क्या होता है, अस्थिया तरह समझ आ रहा होगा, कि demand आपी की life में already inbuilt है, आप वो नादान परिंदे हो, जो सुबा उठते ही demand करते हो, और रात तक आपकी demand चलती रहती है, चलिए, आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, दो प्यारे प्यारे से लोग, सपोज ये हैं आप, ये हो आप, और ये हैं आ कर तुझे क्या चाहिए, ये बोलती है, मुझे चांद चाहिए, मुझे चांद चाहिए, मुझे चांद चाहिए, अब अपना सोनु चांद लाने के लिए सोचेगा या नहीं मुझे बताओ, मैं मैं हाँ, मैं लाओंगा ना चांद, मैं लाओंगा ना चांद, कहां से लाओ अब ये पहले वाला टाइम नहीं है आज के टाइम में चांद भी लाया जा सकता है अगर आपकी वो मांगे तो चाइना वालों को कॉंटेक्ट कर लेना एक दो दिन के लिए उधार मांग लेना तो कुल मिला के बात यहां पे आई कि इनको चांद चाहिए आप मुझे बताओ स उन्होंने चांद मांगा that means अब इनको चांद चाहिए that means सबसे पहले इनके मन में भावना आई कि इनको चांद चाहिए यह भावना क्या है यह भावना डिजायर है यह भावना इच्छा है क्या यह चांद लेके आ सकते हैं क्या इच्छा इनकी डिमांड बन पाएगी या इच्छा आज ही के दिन खतम हो जाएगी क्योंकि हर चीज तो डिमांड नहीं हो सकती ना, किसी भी चीज को पाने के लिए सबसे पहले मन में आपको एक इच्छा पिरकट होती है कि हां मुझे वो चाहिए, काश ये मेरे पास होता, काश वो मेरी होती, काश वो मेरा होता, काश कार मेरे पास होती ,Sबसे पहले ये भावना पिरकट होती है ,अ जब वह भावना पिरकट हो जाती है , फिर आप अपने पॉकेट में हाठ डालते हो, और देखते हो क्या भावना को पूरा करने के लिए आपकी उकात है? अब ऐसी अपने सोनु ने पॉकेट में हाट डाला, पॉकेट में से निकला 10 रुपया, जिसे समोसा भी नहीं आएगा, चांद कहां से आएगा? तो यहाँ पे क्या हुआ? डिजायर तो थी, लेकिन मैं आउकात नहीं थी, मतलग कि एबिलिटी टू पे नहीं थी, बास समझ पा रहे हो नादान परिंदो? येस मैम, आप मुझे बताओ, क्या ये डिजायर डिमांड बनेगी या ये डिजायर खतम हो गई? क्यों? क्योंकि डिजायर को पूरा करने के लिए अबिलिटी टू पे चाहिए, औकात चाहिए, यहाँ पे सोनू के पास रिसोर्सेज नहीं है, पैसा नहीं है, इसलिए जो इच्छा पिर कट हुई थी, वो इच्छा कही ना कही दब जाएगी, मर जाएगी, लेकिन वो इच्छा कभी भी डिमांड नहीं बनेगी. अब मुझे बताओ, इन दोनू का रिष्टा बचेगा या ये भी खतम? मैं, चांद नहीं आया, तो का है का रिष्टा? अब मैं 1000 करोड रुपीज, for an example, मान लो कि चांद की वैल्यू इतनी है, मुझे correct वैल्यू पता नहीं, क्योंकि मुझे किसी ने चांद अभी तक मांगा नहीं, तो अब सर्च कर लेना Google पे, मैंने for an example लिख दिया, कि suppose करो ये चांद की वैल्यू एक हजार करोड रुपे है, अब सोन अले तो desire ही पिरकट हुई, उसके बाद ability आई हाथ में की नहीं आई, resources आए की नहीं आए, yes मैम ability to pay भी आ गई, कुल मिला के सोनू की इच्छा थी, तो उस इच्छा को पूरा करने के लिए सोनू के पास resources है या नहीं, बोलो हाँ या ना, yes मैम सोनू के पास resources भी है, सोनू की तो मौजा ही मौजा हो रही है, मैं मजा आ गया सोनू को, अब सोनू चांद खरीच सकता है, सोनू अपना रिष्टा बचा सकता है, लेकिन सोनू ने देखा, देखा कि इनकी जो girlfriend थी, इनकी जो वो थी, वो किसी और से भी बाते कर रही थी, वो किसी और को भी चांद की घंटियां बजने लगी, सारी की सारी बत्तियां जल उठी, अब सोनू ने कहा कि मैं यहाँ पे इनके लिए एक हजार करोड रुपे बिल्कुल भी waste नहीं करूंगा, मैं CA कर रहा हूँ, मैं CA स्टूडेंट हूँ, मेरे पापा ने मुझे ये पैसा दिया है, मैं इस पैसे को ले जाके स्टॉक मार्किट में लगाऊंगा और इस पैसे से बहुत मोटा पैसा कमाऊंगा, आप मुझे बताओ, क्या अब सोनू मून को खरीदने के लिए विलिंग है या नहीं, प्लीज बताओ, नो मैं, डिजायर थी, एबिलिटी टू पे भी आ गई, पापा ने पैसा से दिया, लेकिन सोनू ने देखा कि नहीं, मैं ये मून नहीं खरीदूंगा, मैं सीए हूँ, मैं इस पैसे को स्टॉक मार्किट में लगाऊंगा, सोनू की विलिंगनेस चेंज हो गई, वो पैसे खर्च करने की जो चाहत थी मून पे, वो चाहत बदल कि अब स्टॉक मार्क पे शिफ्ट हो गई, बास समझ रहे हूं मेरी, आप मुझे बताओ, क्या अब डिजायर डिमांड बनी या वापस से किल हो गई, क्यूं, क्यूंकि एक डिमांड को, एक डिमांड को इन सभी रास्तों से होके गुजरना पड़ता है, एक डिमांड तभी बनती है, पहले वो पिरकट करती है, उस डिजायर को पूरा करने के लिए आपके पास आपकी आउकात होनी चाहिए, मतलब कि आपके पास बेटा रिसोर्स होने चाहिए, सोनु रिसोर्स होने चाहिए, आपके फादर ने आपको रिसोर्स दे भी दिये, आपकी लोटरी लग गई, आपने मोटा पैसा कमा भी लिया, आपके पास resources भी आ गए, लेकिन अब उन resources को खर्च करने की इच्छा भी होनी चाहिए, willingness भी होनी चाहिए, अगर willingness है, तो हम कह सकते हैं कि हाँ, आपकी demand है, For an example, अभी आप अपनी pocket में जहांके देखो, आप पे, क्या 40 रुपे है, Cornetto को उनको खाने के लिए, हाँ मैम, है इतना तो, that means आपका अगर मन है, आपके पास ability to pay है, प्लस आपकी willingness भी है, तो हाँ, ice cream की आपने demand पिरकट कर दी, क्या आपको ये car खरीदने है, लंबोर गिनी, क्या आज के time आपके पास 5 करोड रुपया है, नो मैम, ability to pay नहीं है, क्या आपका इसको खरीदने का desire है, यस मैम, desire है, लेकिन जब आउकात नहीं है, resources नहीं है, तो desire क्या करेगी, desire तो वैसे ही मर गई, desire कभी demand बनेगी ही नहीं आगे आओ, असली वाला moon कभी खरीद पाओगे क्या, नो मैम, तो ये भी desire demand नहीं बनी, लेकिन इस वाले example में मैंने आपको प्रूफ किया कि आपकी desire आपकी demand बन गई, सभी बचाब प्यार से बोलेगा, जै मता दी, चलिए जी, आईए यहाँ पे देखते हैं कि demand हमेशा ए एक certain place पे पैदा होती है, एक certain time and quantity में पैदा होती है, then what is the meaning of this? आप अगर market जाओगे, तो आप क्या कहोगे मुझे बताओ, आप आलू लेने गए, आप market में आलू लेने गए, आप क्या बोलोगे? भया, पाँच किलो आलू, अभी के अभी दे दो, और आलू का price 40 रुपीज पर कीजी है, या फिर मैं बोलू, आप दुकान पे गए, रजिस्टर लेने तो आप क्या कहोगे? पाँच रजिस्टर, पचास रुपे वाले अभी के अभी दे दो, अभी के अभी दे दो, आओ, अब कुंसेप लगाएंगे, पाँच रजिस्टर, this is what? quantity, पचास रुपे वाले, this is what? price, अभी के अभी दे दो, this is what? time, एक demand को फुल्फिल करने के लिए, तीन elements होने चाहिए Demand को फुल्फिल करने के लिए, तीन elements अग्जिस्ट करते हैं, quantity, price, time, सभी बच्चा साथ में बोलोगे, जोर से बोलोगे, quantity, price, time, quantity, price, time, ये तीन elements होते हैं, demand को एक्स्प्रेस करने के elements Demand हमेशा एक certain price में आती है, certain time पर आती है, certain quantity में आती है, definitely एक place होता है, अगर आप online खरीद रहे हो, तो आप online market में e-commerce के थ्रू चीजों को पर्चेस करोगे, तो वो online platform is also the place, लेकिन जब आप एक physical market में जाके चीजों को पर्चेस करते हो, तो वो physical place is also known as the place थोड़ा समय आगे बढ़ जाती हूँ, जिस पर बच्चों का concept पे एक और doubt आता है, कि ma'am demand flow concept है या stock concept है, ये examiner भी बहुत बार आपसे question पूछता है, बताओ बच्चा demand is a flow concept और stock concept, आप सभी नादान परिंदे, आपको पता नहीं, आप गलत करके आ जाते हो, चलो अब इस बात को सीखेंगे, कैसे सीखेंगे, वही, सोचो ना खुछ से क्यूं इतना दिमाग लगाना है यहाँ पर, यहाँ जो लिखा है वो ही थोड़ी ना पढ़ने के लिए आए, भगवान ने इतना यूज ब्रेन दिया है, हम सीए इसको, आप सबको तो इसका यूज करेंगे न आप मुझे बताओ, आज आपको भूक लगी है, और बहुत जोड से भूक लगी है, मम्मी मैगी चाहिए, मम्मी मैगी चाहिए, आपके मम्मा आपसे बहुत प्यार करती है, ले बेटा मैगी खा, आपको मैगी मिली, आपने खाली, क्या कल आप मैगी की डिमांड नहीं क्या पर्सु आप मैगी की डिमांड नहीं करोगे? क्या आप कभी भी मैगी की डिमांड नहीं करोगे? आपको आज कपड़े पहनने हैं, आज आपने कपड़े पहन लिए, क्या आप कल कपड़े नहीं खरीदोगे, क्या आप उसके बाद कभी कपड़े नहीं खरीदोगे, डिमांड कभी भी रुकती नहीं है, डिमांड हमारी हमेशा चलती रहती है, डिमांड हमेशा चलती रहती ह demand को बोला जाता है demand is the flow concept जैसे नधी का पानी है आप देख रहे हो वो पानी बहता रहता है उसमे एक flow है उसमे एक flow है similarly अगर मैं बात करूँ जो तालाब होते हैं जो पोंड होते हैं जिनमें पानी रुक जाता है उस पानी को हम क्या बोलते हैं ये पानी stock हो गया है ये पानी रुक गया है लेकिन वहीं आप देख रहे हो river का पानी बह रहा है समुद्र का पानी बह रहा है तो वो क्या है वो flow हो आप मुझे बताओ demand अब stock है या flow है बच्चा क्या demand एक बार arise होती है फिर कभी नहीं आती या demand बार-बार प्रिकट होने वाली चीज है मैं demand बार-बार प्रिकट होती है इसलिए बोला जाता है कि demand is the flow concept demand is the flow concept अब जल्दी से मुझे revise कराओ मैंने क्या पढ़ाया सबसे पहले हमें याद दिलाओ कि आखिर का demand कहते कैसे है meaning of the demand क्या है मैं meaning of the demand में तीन बाते हमें याद रखनी है desire, ability to pay, willingness to pay desire, ability to pay, willingness to pay साथ में बोलेंगे desire, ability to pay and willingness to pay demand के elements बताओ, तीन थे, yes ma'am time, price and quantity साथ में एक और याद रख ले न, place time, price, quantity and place demand is a stock concept और flow concept साथ में बताओ, demand is a flow concept demand is a flow concept चलो, जितना भी पढ़ा, एक बार मुझे MCQ solve करके बताओ तभी मैं मानूंगी कि जो मैंने आपको पढ़ाया, आपको सब समझाया question number one, demand for a commodity refers to demand का क्या मतलब होता है, नादान परिंदे सभी बताओ, सोच के एक साथ desire backed by ability to pay, मतलब की ma'am ऐसी इच्छाएं जहां पे उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए हमारे पास resources हो, no, यह तो आदिया दूरी definition है ना, resources होना ही काफी नहीं है, resources होने के साथ साथ willingness भी होनी चाहिए, that means this is incorrect answer, next, need for the commodity, मतलब की सबसे पहले तो हमें उसकी desire होनी चाहिए, and willingness होनी चाहिए, बि गलत है, इन दोनों को मिला के एक होता न, तो सही हो जाता, लेकिन दोनों individually गलत है, क्योंकि दोनों आधी आधी बाते बता रहे हैं, next, the quantity demanded of that commodity, सिर्फ demand करना ही demand नहीं होता है, demand को पूरा करने के लिए तीन element चाहिए, आगे देखो, the quantity of commodity demanded, जो चीज़ आप दिमांड कर रह time, this is the correct definition, और आंसर क्या होगा ये, आपको देखो, हलका हलका ये भी सही लगा, हलका हलका ये भी सही लगा, हलका हलका ये भी सही लगा, ये तो एक दम गलत लगा, I.C.A.I. के question में याद रखना, अगर तीन option है, चार option है, आपको इसमें से मान लो, चारो ही option, चारो ही option सही लग रहे हैं, तो आपको ये सोचना है उस time पे, कि जादा सही कौन सा है, sometime ऐसा ही होता है, straight forward question नहीं होते हैं, आपको चारो ही बाते सही लगेंगी, उनमें कुछ ना कुछ कमिया होंगी, पूरी बात तो देखो बेटा, ये भी नहीं है न, लेकिन जादा सही ये वाली है, इन सब के comparison में जादा सही ये वाली है, तो answer क्या होगा, यही होगा, तो इसी तारीक है के बहुत सारी questions हम करने वाले हैं, हर topic पे करेंगे, लेकिन अभी मैंने आपको demand का topic पढ़ाया, demand का मतलब समझाया, तो पहले demand से related question, this is the question, बताईए answer क्या होगा, is demand is a flow concept, stock concept, flow and stock concept, या फिर none of the above, अकडबकड बंबे बो, answer आएगा, यहाँ पे, क्या आएगा, बताओ जल्दी, मैं आपी ने तो बताया था, demand is a flow concept, very good, अब कुछ निहाईती धीट बच्चे ऐसे भी होते हैं, कभी-कभी ICI question देता है, और D part में पता है, वो क्या लिख देता है, all of the above, all of the above, लेकिन कुछ निहाईती धीट बच्चे ऐसे भी होते हैं, जिनको मैं कितना भी चीक-चीक के बोलनू न, उनके दिमाग में बाद घुसती ही नहीं है, वो all of the above लगा के आते हैं, वो बोलते हैं, कि flow तो है, लेकिन कभी-कभी मैं stock भी हो जाती है, हमारा मन नहीं करता खाने क तो रात को नहीं मन करेगा, सुबा उठके तो मन करेगा न, एक घंटे नहीं मन करेगा, एक घंटे के बाद तो मन करेगा न, कुछ बच्चे अलगी level पे दिमाग लगाते हैं, वो सोचते हम ज़्यादा अच्छा सोचते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह हैं कि वो ज़्यादा अच्छा सोचने की जगा एकदम कच्रा सोच लेते हैं और आंसर गलत हो जाता है तो हमें कभी भी अप इमोशनल नहीं होना है भावनाव में नहीं भेना है और इसी के साथ जुड़े रहे इस क्लास के साथ इसी तरह से हम अपने बाकी के टॉपिक्स को भी कवर करते रहेंगे MCQ साथ साथ सॉल्फ करते रहेंगे थोड़ी थोड़ी चीजों को थोड़ा थोड़ा प्यार प्यार से याद भी करेंगे जैसे मैंने अगर आज आज आपको तीन टॉपिक पढ़ाए तो तीनों टॉपिक आपकी टिप्स पे हैं आपको नींद में भी मैं बोलूँगी न त इतने भी topic करेंगे, इसी तरह से करेंगे, हर एक topic को करने के बाद उसको याद करेंगे, उसके short notes देखेंगे और साथ-साथ उसके उपर MCQs solve करेंगे, मिलते हैं निक्स्ट क्लास में, बबाई, take care, God bless you all.